स्वागत आपका भी न्यूज नेशन में महूं अभी दुस्ता इन शेक कोवीड नाइंटीन मीडिया हेल्थ बुलेटन में आज राज्य में 5815 करोना पॉजिटिव के नए मामले अब कुल राज्य में करोना पीडितों की तैदाद पहुंची है 12,19,036 को 11,832 लोगों को किया गया है आज एक ही दिन में डिस्चार्ज जिससे 26,37,29 को पहुंची है अब राज्य में करोना से सीय तैब होने वालों की तैदाद 13,872 लोगों का इलाज चल रहा है आज एकी दिन में 161 लोगों के मरने से 33,763 को पहुंची है वराज्य में करोना से मरने वालों की तैदाद आईए देखते हैं जिलों में क्या हैं कोवीड-19 आज के मामले बागल कोट में 11, बलारी में 128, बेलगा में 222, बैंगलूरु ग्रामिन में 161, बैंगलूरु सिटी में 1263, बीदर में 3, चामराज नगर में 113, चिक बलापूर में 105, चिक मंगलूरु में 117, चितर दुर्ग में 113, दक्षिन कंडड में 832, दावन गिरे में 114, धारवाड में 83, गदग में 28, हासन में 39, हावेरी में 20, गुलबरगा में 28, कोडगू में 135, कोलार में 132, कॉपड में 62, मंडिया में 208, मैसुरू में 59, रायचुरू में 16, रामनगर में 24, शिमुगगा में 223, तुमकु में 182, उडपी में 174, उतरकंड में 144, विजापूर में 44, यादगीरी में 5 क्रोना पॉजिट्व के मामले आज राजजभर में सामने आये हैं, बात करें विजापूर की तो आज 44 क्रोना पॉजिट्व के नए मामले, अब कुल जिले में क्रोना पीडितों की तैदाद को 190 लोगों को किया गया है, आज एकी दिन में डिस्चार्ज जिससे 34,716 को पहुंची है, अब जिले में क्रोना से सीयतियाब होने वालों की तैदाद, 696 लोगों का इलाज चल रहा है, आज 2 के मरने से 461 को पहुंची है, अब जिले में क्रोना से मरने वालों की तैदाद, बाग मारे ऑस्पिटल में दातों की बेमारी से जुड़े हर तरहा का किया जाता है इलाज जिसके माहिर औरल एंड मैक्सिलो पैसियल सर्जन डॉक्टर शाने करीमी करेंगे आपका उम्मीद से भरपूर इलाज तो आज ही विजिट कीजिए बाग मारे मर्टी स्पैसलेटी ऑस्पिटल सकाफ रोजा सरकारी अर्दू स्कूल नमबर चार के पास और खबरों के लिए देखते रहिए बी नियूज नेशन